नमस्कार किसान साथियों, F2DF mobile app और F2DF website आज हमारे किसान साथियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेके आई है। आज हम जो वीडियो बनाने जा रहे हैं वो है हमारे पशुपालक भाइयों के लिए। अब एक चीज़ देखिएगा, पशुपालक भाई जो है जब हमारे घर में पशु ब्याता है तो वह खुशी का समय होता है, लेकिन अगर पशु ने समय पे जेर नहीं गिराई तब वो समय ना उस जो संकट आता है पशु जो हमारे किसान साथी के ऊपर दुखदाई होता है। ऐसे में अगर हमारे किसान साथी छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर ध्यान रखें तब उनको ऐसी समस्याओं से बहुत आसानी से वो निपट सकते हैं। अब एक चीज़ देखिएगा, आज हम जो आपको नुस्खा बता रहे हैं, अगर हमारे पशु ने समय पे जेर नहीं गिराई है, पशु ने बच्चा दे दिया है और उसने एक घंटे के अंदर, डेढ़ घंटे के अंदर जेर नहीं गिराई है, तब आप इस विधि को अपनाइएगा, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है। आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की आवश्यकता नहीं है, आपको किसी भी अन्य कोई दूसरा नुस्खा अपनाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आज हम जो आप नुस्खा बता रहे हैं ना वो प्रमाणित है, राष्ट्रीय डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड का आजमाया हुआ है। राष्ट्रीय डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड आज के वक्त में इसी नुस्खे को बता रहा है। आप कोई भी उनका सेमिनार अटेंड कीजिएगा, इस प्रश्न को उठाइएगा तो आपको यही विधि बताई जा रही है। यह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आजमाया हुआ ऐसा तरीका जिसको राष्ट्रीय डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड खुद बता रहा है, तो आप देख सकते हैं उसमें कितनी सत्यता होगी, कितनी प्रमाणिकता होगी। वरना आपको YouTube के ऊपर दुनिया में ढेर सारी ऐसी वीडियोज मिलने वाली है जिसमें पता नहीं तरह तरह के नुस्खे बताए जा रहे हैं, तरह तरह के नुस्खे। लेकिन इस नुस्खे को अपनाइएगा, गारंटेड प्रमाणित है, विश्वसनीय है और जिसका हंड्रेड परसेंट हमारे किसान साथियों को रिजल्ट मिलता है और मिल भी रहा है आज के वक्त में कहीं ना कहीं। अब एक चीज़ देखिएगा, इसे इसमें अपनाने के लिए क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको जैसे ही आपके पशु ने बच्चा दी, बच्चा, बच्चा दे दिया है, चाहे वो गाय हो या भैंस हो या कोई अन्य पशु भी हो, तब उसके डेढ़ घंटे के अंदर आपको इस विधि को अपनाना है। सबसे पहले आपको डेढ़ किलोग्राम भिंडी लेनी है, डेढ़ किलोग्राम भिंडी। उसके बाद आपको दूसरा लेना है अजवाइन, पचास ग्राम अजवाइन। तीसरा मूली लेनी है आपको, दो पीस आपको मूली के लेने हैं। चौथी चीज़ आपको लेना है नमक, पचास ग्राम आपको नमक लेना है। और उसके बाद लेना है गुड़, आपको सौ ग्राम गुड़ लेना है। इनको आप बारीक एक पेस्ट बना लीजिएगा, मतलब भिंडी को काट के उसका एक बारीक पेस्ट बना करके, फिर मूली को काट के उसका एक पेस्ट बना करके और अजवाइन उसमें डाल के, नमक डाल करके और गुड़ का पेस्ट बना के डाल के उसे एक बार एक बार पानी में उबाल लीजिएगा। पानी में उबाल करके उसके बाद उसे आप छान के अपने पशु को दे दीजिएगा, या फिर उस रस को नहीं, वो अगर पशु डायरेक्ट खा सकता है उसको उबालने के बाद थोड़ा वो गुनगुना हो उस वक्त अपने पशु को दे दीजिएगा, तब उससे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है। अब एक चीज़ देखिएगा, सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा जो हम आहार पशु को दे रहे हैं उसका क्या इफेक्ट पड़ता है हमारे पशु के शरीर के ऊपर। सबसे पहली चीज़ अगर हम बात करते हैं भिंडी की, अजवाइन की और गुड़ की और मूली की और नमक की। सबसे पहली चीज़ अगर हम बात करते हैं गुड़, गुड़ जो है ना वो एनर्जी बूस्टर का काम करता है, हमारे पशु का शरीर जो है ना उसे गर्म करता है एकदम। अजवाइन है वो भी एक तरह से हमारे पशु के शरीर के अंदर गर्मी लेके आता है। जब हमारे पशु के शरीर के अंदर गर्मी होगी ना, उससे क्या होगा, पशु जो है शरीर के अंदर गर्मी होगी, वो जेर जो है उसे अपनी जगह से छोड़ देगा बहुत जल्द। कई बार हमारे कई किसान साथी ऐसी गलती करते हैं कि डॉक्टर को बुला के लेके आते हैं, और ऐसे डॉक्टर होते हैं वो जो झोला छाप होते हैं, हर गांव में आपको मिल जाएंगे ऐसे डॉक्टर जो ना उन, उनके पास कोई डिग्री होती है ना कोई डिप्लोमा होता है, लेकिन अपने आप को डॉक्टर बोलते हैं। वो क्या करते हैं, गलती क्या करते हैं सबसे बड़ी, कि हाथ से जेर निकलवाते हैं। जब एक पशु के शरीर के अंदर से अगर हाथ से जेर निकाली जाए ना, तब वो पूरी जेर कभी नहीं निकलती। इस बात की मैं गारंटी दे रहा हूँ, कभी वो पूरी जेर नहीं निकल पाती अगर हाथ से निकाल दो। उसका रीज़न क्या है, एक चीज़ देखिएगा, अगर जो हमारी शर्ट है, अगर इसको हम खींचेंगे ना, तो ये जो टाँके हैं ये खुलेंगे नहीं, ये फटेंगे। फटते इसका मतलब ये है कि पशु के शरीर के अंदर जेर के कुछ हिस्से, कुछ टुकड़े रह गए हैं, जो क्या करेंगे एक टाइम के बाद उसके शरीर के अंदर इन्फेक्शन पैदा करेंगे। इन्फेक्शन पैदा होगा, पशु बीमार होगा। आगे सारी समस्याएं हो, चाहे वो रिपीटर की समस्या हो, चाहे वो दूध कम देना हो, या पशु का बार बार फिरना हो, कोई भी समस्या हो, उसका रीज़न सिर्फ यही होता है कि पशु के शरीर की सफाई नहीं हो पाती। ऐसे में जेर हाथ से कभी ना निकलवाएं, जो हमने तरीका बताया है ना, जो प्रमाणित है, उसको इस्तेमाल करें। अब हम बता रहे थे उसकी देने की विधि क्या है। पांचों को मिलाइएगा, गर्म पानी में उबालिएगा, अपने पशु को दे दीजिएगा, बस गुनगुना जैसे, वो भी डेढ़ से दो घंटे के अंदर दे दो, उसका हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलता है, सौ प्रतिशत रिजल्ट मिलेगा गारंटीड। अगर किसी किसान साथी को ना मिले ना, तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकता है, क्योंकि ये तरीका हम बता रहे हैं राष्ट्रीय डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड द्वारा बताया गया तरीका, जिसकी सौ प्रतिशत विश्वसनीयता है। अब एक चीज़ देखिएगा, जब आपने अपने पशु को दिया है उस वक्त सबसे मेन चीज़ यही है कि पशु जल्दी जेर गिरा देगा, उसके बाद आपका पशु स्वस्थ रहेगा और सुरक्षित भी रहेगा कहीं ना कहीं, उसमें कोई इन्फेक्शन नहीं होगा उसकी बच्चेदानी में, और जो भविष्य में भी उसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, और आपका पशु जो है उसका दूध भी बढ़ने वाला है ऑटोमेटिकली। क्यों? पशु के शरीर के अंदर की सफाई होगी तो पशु का दूध ऑटोमेटिकली बढ़ेगा ही बढ़ेगा। अब जो वीडियो हम बनाने जा रहे हैं ना, उसका मुख्य उद्देश्य यही था कि कई बार हमें कई जो हमारे कई किसान साथी हैं ना, वो कई गलत वीडियो को देख के, कुछ गलत जानकारी को यूज़ करके अपने पशुओं को उल्टी सीधी चीज़ देने का प्रयास करते हैं भोलेपन में, जिसका नुकसान उनको एक वक्त के बाद मिलता है। ठीक है, तो ऐसे में बजाय किसी ऐसे तरीके को इस्तेमाल करें जिसकी विश्वसनीयता ना, विश्वसनीय, विश्वसनीयता ना हो, उसे इस्तेमाल करें जिसकी विश्वसनीयता हो, जो प्रमाणित हो। इस वीडियो को जितना हो सके उतना फैलाने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आपके एक प्रयास से, आपके एक शेयर से ये जानकारी ऐसे किसान साथी तक पहुंच पाए जिसका नुकसान ना हो, जिसको फ़ायदा मिल सके। ऐसी वीडियोस हम आपके लिए बना के लेके आते रहेंगे जो प्रमाणित होंगी, तथ्यों के ऊपर आधारित होंगी और विश्वसनीय होंगी। आप हमसे ऐसे जुड़े रहिएगा, हमें ऐसे प्यार देते रहिएगा। धन्यवाद।